Hello guys, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक इंपॉर्टेंट री notification. जी हाँ, इसका notification इस एग्ज़ाम का आपका पहले आ चुका था और इसकी लास्ट डेट भी ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन अब वापस से री नोटिफाई हुआ है नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए ekalavya मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल्स में। और वो कौन-कौन सी पोस्ट हैं और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, और अगर आपने अप्लाई नहीं किया है तो ज़रूर से अप्लाई कीजिए, और उसके बाद अगर आपने कर भी दिया है तो एक बार वापस से रिवाइज़ कर लीजिए कि कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज़ हैं इन नॉन टीचिंग पोस्ट और क्या होगा syllabus और बाकी क्राइटेरिया इस पोस्ट के लिए। तो चलिए सब कुछ डिस्कस करते हैं आज की वीडियो में, तो वीडियो पूरी देखना और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। अब देखिए गाइज, ये है notification जो कि है ekalavya मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल के लिए नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए। अब इसमें कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं वो आपकी अभी क्लियर कर देता हूं मैं। वो अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और अपनी स्क्रीन पे ध्यान से देखेंगे, ये देखिए जूनियर सेक्रेटेरियल असिस्टेंट की अराउंड 759 वैकेंसीज हैं, जिसमें यूआर की 311, ईडब्ल्यूएस की 75, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर की 204, एससी की 113, एसटी की 56, ओएच की 10, वीआई की 0, एचएच की आपकी एचआई की सॉरी 11, अदर्स की 10, ईएसएम की 75 हैं। अकाउंटेंट की 361 है, 147 है आपकी यूआर में, जिसमें ईडब्ल्यूएस की 36, OBC non creamy layer 54, ST 27, OH 5, VI 0, HI 4 और अदर्स की 5 है और एक्स सर्विसमैन की 0 है। लैब अटेंडेंट की टोटल आपकी 373 है। और अगर हम बात करें इन तीनों का कंसोलिडेशन में तो 1493 आपकी टोटल वैकेंसीज हैं आपके नॉन टीचिंग पोस्ट की इन ekalavya रेजिडेंशियल मॉडल स्कूल में। ईडब्ल्यूएस में जिसमें 148, ओबीसी में 401, एससी 222 हैं, एसटी भाइयों की 110 हैं, ओएच की 20 हैं, वीआई की 0, एचआई की 20, अदर्स की 20, ईएसएम की आपकी टोटल अगर हम तीनों को मिला के करें तो 112 हैं। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कितना अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि फ़ीस स्ट्रक्चर क्या कितना है आपका, जो कि इस पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए चाहिए। अब देखिए गाइस, नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए आपको 1000 है, ठीक है गाइस। आई नो बहुत थोड़ा ज़्यादा है चार्जेस, बट आप ये सोचिए कि अगर आपका सिलेक्शन हो गया तो आप ऐसे कितने हज़ार कमा पाएंगे इस पोस्ट में जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो डेट ऑफ एग्जामिनेशन आपका ये नेस्ट की वेबसाइट पे आपको पता चल जाएगा। नेस्ट की वेबसाइट कौन सी है आपकी, वो है आपकी ये देखिए, ये आपकी स्क्रीन पे नज़र आ रहा है national education society for tribal students, इनकी है वेबसाइट, ठीक है। अब हम syllabus डिस्कस कर लेते हैं नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए क्या है। Syllabus डिस्कस करने से पहले पहले हम जान लेते हैं कि सैलरी कितनी बनेगी, क्योंकि बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया होता है आज के ज़माने में। तो अगर हम बात करें जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट की, आपकी लेवल टू की पोस्ट है जिसमें अराउंड थर्टी थाउजेंड के करीब आपकी सैलरी बनेगी और वहीं लैब अटेंडेंट की आपकी पच्चीस हज़ार के करीब की आपकी सैलरी बनेगी। और गाइज ये जो सैलरी आपकी इन हैंड की मैं बात कर रहा हूँ, ये आपके ग्रॉस व्रॉस नहीं है जो आपके अकाउंट में एक्चुअल में क्रेडिट होगी। और अकाउंटेंट लेवल सिक्स की पोस्ट है जो कि आपका बयालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट होती है, वो आपकी around sixty thousand plus minus three, I am not sure fifty seven है या फिर आपका सिक्सटी वन है, बट मोर और लेस आपकी सिक्सटी थाउजेंड के करीब आपकी टच करेगी अगर आप अकाउंटेंट के लिए ज्वाइन करेंगे तो। अब हम जान लेते हैं क्या होगा syllabus, ठीक है गाइस। ये देखिए आपका पीजीटीज नहीं है, अकाउंटेंट में आपके आपको दिखाई दे रहा होगा अपने के स्क्रीन पे part one, part two, part three, part four है। और वहीं अगर हम बात करें जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट की, इस 130 मार्क्स का आपका पेपर होगा जिसमें आपका 130 मार्क्स टोटल होंगे। पार्ट वन में reasoning ability, quantitative aptitude part two में, जनरल अवेयरनेस में आपका पार्ट थ्री होगा, लैंग्वेज पार्ट फोर होगा, English and Hindi fifty fifteen marks each होगा और पार्ट फाइव में आपका बेसिक कंप्यूटर ऑपरेशन होगा। नंबर ऑफ क्वेश्चंस की अगर हम बात करें, रीजनिंग एबिलिटी की ट्वेंटी हैं और वहीं टोटल मार्क्स ट्वेंटी हैं। नेक्स्ट आपका ट्वेंटी ही क्वांटिटेटिव मैथ्स का जो कि हो गया, मार्क्स टोटल ट्वेंटी हो गए, general awareness thirty, total marks thirty और लैंग्वेज का अगर इंग्लिश और हिंदी दोनों का करें तो आपको समझ ही आ गया होगा थर्टी क्वेश्चंस पर सॉरी कंसोलिडेशन में थर्टी हैं और जो कि मार्क्स भी थर्टी होते हैं और fifteen question each portion, that is English and Hindi. Duration में आपका test will be of two point five hours, जी हाँ ढाई घंटे का होगा without any time limit for each part of test individually. मतलब क्या है कि ये नहीं होगा जैसे बैंकिंग में होता है ना कि आधा घंटा आपको रीजनिंग का दे दिया, आधा घंटा क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का, नहीं। As a whole SSC pattern पे आपका पूरा ढाई घंटा होगा। आप चाहें तो ढाई घंटे में आप चाहे मैथ्स करिए, रीजनिंग करिए, कुछ भी करिए, एज सच इन्होंने बाइफर्केशन या फिर फर्दर डिवीजन नहीं कर रखा टाइम का, ठीक है। टाइप राइटिंग टेस्ट होगा स्टेज टू में जो कि आपका पर्सनल कंप्यूटर पे होगा, मतलब कंप्यूटर पे होगा, ये मत समझना कि आप अपना घर से कंप्यूटर ले जाओ और उस पे होगा, ठीक है। 50 मार्क्स पासिंग शैल बी 20, मतलब क्या है टाइपिंग में भी आपका क्वालिफाइंग मार्क्स रखे गए हैं, 20 आपको स्कोर करना होगा और आपको नजर ही आ रहा है क्वालिफाइंग नेचर का होगा स्टेज टू। और उसके बाद merit shall be called for stage two in one is to three ratio, मतलब आपकी सपोज हंड्रेड पोस्ट हैं, ये एग्जांपल दे रहा हूँ, तो आपको थ्री, तीन, तीन सौ लोगों को आपको टाइप, टाइपिंग में बुलाया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट लैब अटेंडेंट का आप देख ही रहे होंगे, रीजनिंग एबिलिटी 15 को questions, total marks 15, general awareness 15 questions, 15 total marks, language competency that is English and Hindi, consolidation of each, consolidation of both includes around 30 questions which will be of 30 marks. Next आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक नॉलेज, जिसमें 60 क्वेश्चंस होंगे और 60 ही मार्क्स का होगा और टोटल आपका ये भी 2.5 आवर्स का होगा, ठीक है गाइस। आपको समझ आ गया क्या पैटर्न है लैब अटेंडेंट और जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट का। और मार्किंग स्कीम में आपका देखिए नेगेटिव मार्किंग भी है 0.25, मतलब वन बाय फोर मार्क्स आपके डिडक्ट होंगे हर एक क्वेश्चन पे जो कि आपने गलत अटेम्प्ट किया होगा, ठीक है गाइस, क्लियर हो गया सबको। और कंप्यूटर स्क्रीन पे होगा, ये मत सोचना कि आपका ओ एम आर शीट्स पे होगा। गाइस ये था आज का मेरी तरफ से, जिसमें मैंने आपको एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल में नॉन टीचिंग पोस्ट के रिगार्ड में कुछ वैकेंसीज का डिस्क्रिप्शन दिया है। अगर आपने इन पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं किया है तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, ज़रूर अप्लाई कीजिए और अपनी तैयारी जारी रखिए, क्योंकि कहीं ना कहीं जब तक आप तैयारी में रहेंगे तब तक आपका कोई ना कोई पोस्ट स्पेसिफिक आपको मिल सकती है, ठीक है गाइस। मेरी तरफ से यही था आज के लिए। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स के लिए डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट के रिगार्डिंग। ये था आज का मेरी तरफ से video. Thank you for watching.